तीवी सीरियल अनुपुमा की कहानी में आज रात याने की दिवाली की रात होने वाली है वन्राज और अनुपुमा शाह के लिए बेहत खास क्योंकि यहां पर होगा चुनोतियों से भरा सफर जहां पर मूद तोर जवाब देगी अनुपुमा वन्राज को होगा कुछ यूँ कि वन्राज वैसे ही बहुत जादा अपसर चल रहा है बापुजी के दिये हुए इस फैसले से कि इस घर में आधा नाम अनुपुमा का भी होगा इसी बात की फ्रस्टेशन में वन्राज ने कर ली है काव्या से भी लड़ाई और जैसे ही वन्राज अपनी गली में आता है दिवाली की पूजा के लिए वहाँ पर उसे फिर से मिल जाती है काव्या और एक बार फिर से इन दोनों की होक टॉक आपको आज रात के एपिसोड में देखने के लिए मिलने वाली है जैसे जैसे वन्राज काव्या की वजह से अपना माइंड खराब करेगा उसे अच्छानक से याद आएगा कि आज तो घर पर दिवाली पूजा है और दिवाली पूजा के लिए सब मेरा वेट कर रहे होंगे दूसरे तरफ आप देखेंगे कि घरवाले बड़े ही शिद्दत से वन्राज का इंतिजार कर रहे होंगे लेकिन शुप महुरत भी जान के लिए राजी हो जाती है और पूजा शुरू कर देती है जैसे ये वन्राज भागता दोरता हुआ अपनी घर आता है वो देखता है अनुपुमा को उसकी जिगा पूजा करते हुए और वो गुस्से से तल मिला जाता है आग आने वाले अपीसोड में आप देखें ये कि क कैसे अनुपुमा को धमकाते हुए उसकी आउकात दिखाते हुए वन्राज उसे गाली देने ही वाला होगा तब ही अनुपुमा उसे वौन करती है और कहती है कि खबरदार मिस्टर वन्राज शाह आप सामने जो खड़ी है वह पहले वाली अनुपुमा नहीं है और आपका यह behavior तो पहले वाली अनुपुमा भी बरदाश्ट नहीं करती जैसे वन्राज इस बात को सुनता है वो अनुपुमा पर हाट उधाता है और थपर माणने के कोशिश करता है लेकिन एंड मौके पर अनुपुमा वन्राज का हाथ पकरती और कहती है आप ये गलती मत समझेए कि मैं अनुपुमा हूँ और पोवाली अनुपुमा भी अपनी इज़त पर कोई भी आच नहीं आने देती और फिर इस अनुपुमा की तो बात ही अलग है ये कहकर वन्राज का हाथ ज नामने ओन स्क्रीन कब होता है